अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज मैं एक मैं सब्ज़ी यानी परवल की रेसिपी लेके आई हूँ। है तो ये परवल, लेकिन ये ऊपर से कुछ अंदर से कुछ, इसको बिल्कुल डिफरेंट तरीके से बनाएंगे। आप इसको वेज में भी बना सकते हो या नॉन वेज में भी बना सकते हो। तो आज मैं कैसे बना रही हूँ आपको आगे दिखाती हूँ। जैसे भी आप बनाओ, लेकिन ये टेस्ट में लाजवाब बनता है। नॉन वेज तरीके से बनाऊंगी आज। सबसे पहले ये परवल यानी Poited Gourd को ऊपर का टिप हम कट करेंगे और इसको फेंकेंगे नहीं, बाद में ये यूज़ होगा। परवल हमने यहाँ आठ पीस लिया है, आप अपने हिसाब से घटा या बढ़ा सकते हो। आगे का प्रोसेस आपको पूरा देखना होगा, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। तो इसका टिप हम फेंकेंगे नहीं, इसको रखेंगे साइड में। और ये बड़ा साइज़ का परवल लिया हमने, इससे आसानी होगा बनाने में। इसका ऊपर का पतला सा छिलका होता है, वो नाइफ से इस इस तरह से हम छील लेंगे। ध्यान से इसको छील लीजिएगा, टूटना नहीं चाहिए परवल। सारे परवल हम इस तरह से छील लेंगे। जिस तरह से आलू छीलते हैं ना, उस तरह से बिल्कुल भी ना छीले। उसके बाद हम इसमें जो टिप हम कट किए थे उस जगह में हम चम्मच के हेल्प से इसको कट लगाएंगे दो तीन। इसके बाद अंदर का सारा सीड हम निकाल लेंगे। यहाँ आपने बिल्कुल भी नाइफ यूज़ नहीं करना है, वरना ये परवल टूट सकता है ऊपर का हिस्सा में। टूटने के बाद ये बिल्कुल भी अच्छे से नहीं बनेगा। चम्मच के हेल्प से ही इसको करना है। परवल को भी हल्के हाथों से पकड़ना होगा, नहीं तो ये भी टूट सकता है आपके हाथों के प्रेशर से। तो जैसे मैं दिखा रही हूँ वैसे ही आपको करना होगा। इस तरीके से सारे परवल का सीड हम निकाल लेंगे। अब हम पैन में तीन से चार चम्मच तेल डाल देंगे इसमें और परवल को इसमें फ्राई कर लेंगे। यहाँ हमने फ्राई ज़्यादा नहीं करना है, नरम नहीं करना है इसको, जस्ट इसका कच्चापन निकल जाए थोड़ा सा, जस्ट एक डेढ़ मिनट इसको फ्राई करेंगे। हाई हीट में इसको फ्राई करेंगे। परवल में थोड़ा सा कलर आ चुका है तो हम इसको निकाल लेंगे।
इसका जो टीप हमने कट के रखा हुआ था वो भी थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे ताकि कोई भी चीज़ में कच्चापन ना रहे। ये तेल हम बाद में यूज़ करेंगे, अभी साइड में रख देते हैं। यहाँ हमने मटन ले लिया, इसको हम कीमा बनाएंगे। जो सीड हमने निकाल के रखा था वो भी इसके साथ डाल देंगे, इसको फेंकेंगे नहीं। इसके साथ कुछ मसाला ऐड करेंगे, इसमें हल्दी भी ऐड करेंगे और ज़ीरा पाउडर, धनिया पाउडर भी ऐड करेंगे इसके साथ ही। इसके साथ ही लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें ऐड करेंगे। तो इन सभी चीज़ों को अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। मटन का भी अच्छे से कीमा बन जाएगा और सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएगा। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ऐड कर देंगे और फिर से और एक बार ग्राइंड कर लेंगे। इधर पैन में तेल डाल देंगे और तेल को अच्छे से हीट करेंगे। तेल अच्छे से हीट होने के बाद हम चॉप किया हुआ प्याज इसमें डाल देंगे। प्याज को फ्राई करेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। उसके बाद हम कीमा ऐड कर देंगे इसके साथ। यहाँ हमने कीमा को फ्राई करेंगे लो टू मीडियम हीट पे। तो इसमें पाँच से छः मिनट टाइम लगेगा। नमक थोड़ा सा और ऐड करेंगे इसमें। इसमें Kashmiri red chilli powder add करेंगे, ये ऑप्शनल है। दो तीन मिनट और फ्राई करेंगे। इसमें और थोड़ा सा जिंजर गार्लिक ऐड करेंगे। एक टेबल स्पून घी इसमें जाएगा क्योंकि इसमें फ़ैट का क्वांटिटी बिल्कुल भी नहीं है। कीमा को तब तक फ्राई करेंगे जब तक इसका पानी सूख ना जाए, लेकिन इसको बिल्कुल भी ड्राई नहीं रखेंगे, थोड़ा सा इसमें मॉइस्चर रहेगा। अब हम मगज़दाना यानी तरबूज का बीज ले लेंगे टू टेबल स्पून। इसके साथ काजू ऐड करेंगे दस बारह और ग्रीन चिली इसके ऐड करके इसको पेस्ट बना लेंगे और इसको साइड में रखेंगे अभी। अब हम जो कीमा बना के रखा था वो परवल के अंदर इसको फिल करेंगे। हल्के हाथों से इसको फिल करना होगा और पूरा अच्छे से कीमा भर भर के इसको फिल कर देंगे।
आपको अच्छे से समझ में आ जाए इसलिए हम पॉइंट टू पॉइंट दिखाते हैं और समझाते भी हैं, तो इसके लिए एक लाइक तो बनता ही है, क्योंकि आप भूल जाते हो लाइक करने में। आपका एक लाइक और कमेंट हमें और अच्छे अच्छे वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट करता है, तो ज़रूर करें एक लाइक और कमेंट। इसको टूथपिक से सील कर देंगे ताकि कीमा बाहर ना निकले। आगे की प्रोसेस होगा, इसके लिए कीमा बाहर निकल सकता है। ये बंगाली डिश है, बंगाल में ये बहुत ही फेमस है। सारे परवल को हम स्टफ़ कर लिए और इसको सील कर दिए हैं। अब हम पैन में वही परवल फ्राई किया हुआ तेल ऐड करेंगे और प्याज का पेस्ट इसमें ऐड करेंगे और Ginger Garlic paste ऐड करेंगे। इन दोनों को कुछ देर और फ्राई करेंगे, एक से डेढ़ मिनट मीडियम हीट पे इसको फ्राई करेंगे। इसके बाद इसमें ग्रीन चिली ऐड करेंगे दो या तीन। एक टीस्पून इसमें Black pepper Powder यानी काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। इसके बाद हमने जो मैं काजू का पेस्ट बनाया वो इसमें ऐड कर देंगे। उसको थोड़ा सा फ्राई कर देंगे, एक से डेढ़ मिनट इसको भी फ्राई करेंगे। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे। Garam masala एक टीस्पून इसमें ऐड करेंगे। इसमें और कोई मसाला नहीं जाएगा, जो रियल रेसिपी है वो आपको दिखा रही हूँ, लेकिन आपकी मर्ज़ी आप और मैं मसाला ऐड कर सकते हो। अब हम Gravy के थिकनेस के अकॉर्डिंग इसमें पानी डाल देंगे। Gravy में बॉयल आने के बाद हमने परवल स्टफ़ किया हुआ इसमें ऐड कर देंगे। लो हीट में इसको ढक के सात से आठ मिनट पकाएंगे। पकने के बाद इसका कलर कितना बढ़िया आया। stuffedkeemaparwal रेडी है। इसको कोलकाता के साइड में लोग potolerdorma बोलते हैं। बहुत ही फेमस रेसिपी है वहाँ का। इसको घर में आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और फीडबैक ज़रूर दीजिएगा।